थोड़े दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे आप वीटा ऐप के ज़रिए एक बहुत ही प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, वो भी विदाउट वाटरमार्क के। जी हाँ दोस्तों, लेकिन मैं उस वीडियो में आपको वो बताना भूल गया था कि कैसे आप अपने वीडियो में से इस ऐप का वाटरमार्क कैसे निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए थे कि आपने ये तो बताया ही नहीं कि इस ऐप का जो वाटरमार्क आता है उसे कैसे हटाया जाए। तो आज हम इस वीडियो में आपको ये बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने वीडियो में से वीटा ऐप का वाटरमार्क कैसे हटाते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर और शुरू करते हैं आज का वीडियो। मेरा नाम है दिवेश और आप देखना शुरू कर चुके हैं techie divyesh. तो अब हम लोग आ गए हैं हमारी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ से हमें जाना है सीधा वीटा ऐप के। वीटा ऐप ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। ये है मेरे कुछ पुराने वीडियोस। मैं अपने सभी वीडियो इसी ऐप से एडिट करता हूँ। इसमें आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, सीधा जाना है। ये जो आपको ऊपर सेटिंग का ऑप्शन है उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये देखिए ऊपर लिखा हुआ है Vita Watermark और बाजू में ये जो ऑन ऑफ स्विच है उसको कर देना है आपको ऑफ। ये ऑफ करते ही आपके जो भी वीडियोस है उसके अंदर जो ये वाटरमार्क है वो अभी दिखना बंद हो जाएगा। ये देखिए हम लोग एक वीडियो में देख लेते हैं।
तो भैया यूट्यूब की तरफ से आ गई है बहुत ही बढ़िया।
ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये है मेरा पुराना वीडियो। देखिए इसमें कहीं पे भी वीटा का वाटरमार्क नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।